योपे के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ ने रवीवार को राम जनम भूमी में काबुल नदी के जल को गंगा जल के साथ मिला कर समर्पित किया यह जल काबुल की एक बालका ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी को भेजा था प्रधान मंत्री ने इसे राम जनम भूमी में समर्पित करने के लिए योगी आदितिनाथ को भेजा मुख्यमंत्री इसी जल को लेकर आयोध्या पहुँचे उन्होंने राम मंदिर निर्माड अस्थल पर पूजा नर्चन करते हुए काबुल नदी और गंगा जल को समर्पित किया इसके पहले मुख्यमंत्री ने राम लला का दर्शन किया और आर्थी उतारे साथ ही राम जनम भूमी परिसर में चल रहे हैं निर्माड कारे का अबलोकन भी किया वही तकनीकी विशेश अग्यों ने नक्षे के माध्यन से मंदिर निर्माड की प्रेक्रिया से मुख्यमंत्री को अवगत कराया इस दोरान मुख्य मंत्री योगी ने कहा कि राम जनम भूमी में मंदर निर्मार का कारी युद अस्तर पर चड़ रहा है प्लेप्त की भराई का कारी हो रहा है उन्होंने बताये कि प्रधान मंत्री मोधी के निर्देश पर काबुल नदी और गंगा जल को यहां समर्पित किय गया है इस जल को काबुल की एक बालिका ने भेजा था काबुल की महिलाओं और बालिकाओं की पीड़ा के साथ भारत की सनवेदना को जोडते हुए राम लला की जनमिस्थली पर जल को अर्पित करने का सभाग्य मिला उन्होंने आगी कहा कि भगवान राम सर्वभ्यापी ह हर एक नागरिक उनके प्रती आस्था को बेक्त करता है काबुल की बालिका की भावना का सम्मान करते हुए प्रधान मंत्री ने इस कारे के लिए मुझे भेजा इसलिए मैं विशेस रूप से यहां आया इस जल को राम लला के चरड़ों में अर्पित करने के बाद राम जनम भूमी को समर्पित किया आगे मुझे मंत्री ने यह भी कहा कि पूरू में भारत की बिभिन नदियों का जल राम जनम भूमी लाया गया था इसी कड़ी में काबुल नदी के जल को भी यहां समर्पित किया गया